दुनिया ना नेगेटिव नहीं बल्कि अल्ट्रा negative logo se भरी हुई है। ऐसे लोग जिनके साथ हमको उठना बैठना बात करना अच्छा नहीं लगता, जिनकी प्रेजेंस हमको इरिटेट करती है, जिनकी वाइब्रेशन है, जिनका ओरा इतना नेगेटिव है कि उनके साथ हम दो मिनट खड़े हो जाएं तो हमारी एनर्जी ड्रेन हो जाती है। यानी कि ये लोग ना एनर्जी ड्रेनर होते हैं, जिनके साथ बात करने से, जिनके साथ बैठने से हमें इरिटेशन होने लगती है। तो हम बेसिकली ऐसे लोगों से मिलना ना अवॉइड करना चाहते हैं, है ना। अब आप कहोगे तो क्या दिक्कत है, ऐसे लोगों को इग्नोर कर दो, अवॉइड कर दो, बात ही ना करो, लेकिन नहीं होता। कभी-कभी ऐसा होता है कि ये लोग हमारे सर्कल के ही लोग होते हैं, या ये लोग हमारे ऑफिस कलीग्स होते हैं, या फिर हम घर पे बैठे होते हैं तो ये लोग आ जाते हैं, तो हम इनको अवॉइड नहीं कर सकते। We should know कि how to deal with these kind of people. Hey unique people, welcome back on Powerful Healing Mantra. My name is Shruti Rakheja. Hope all of you are doing great. How to stay positive with negative people, आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे। बट बिफोर गेटिंग स्टार्ट, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर लो, जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, नेगेटिव लोगों की पहचान क्या होती है कि भाई कौन से लोग नेगेटिव होते हैं। एक नॉर्मल फ्रेंड होता है जिससे हम ना हर तरीके की बात कर लेते हैं और मजाक भी चलता है। कभी-कभी उसने मजाक में अगर हमें कुछ ऐसा बोल दिया जो हमें अच्छा नहीं लगा तो वो उसके लिए सॉरी भी बोल देता है। लेकिन जो नेगेटिव लोग होते हैं ना, वो एक फिक्स पैटर्न फॉलो करते हैं। उनको ना थोड़ी-थोड़ी देर बाद कोई बंदा चाहिए होता है जिसको वो पॉइंट आउट कर सके, जिसके अंदर कोई कमी निकाल सके, जिसको इंसल्टेड फील करा सके, जिसको कोई वो मजाक में उल्टा सीधा बोल दे कुछ भी, और दूसरों को इरिटेट करने में इनको बहुत मज़ा आता है। इनका माइंडसेट नेगेटिव है पूरी तरह से। आप इनको बदलने की कोशिश बिल्कुल मत करना। आपको पता करना है बंदा कैसे है, आप अपना कोई सीक्रेट इनके साथ शेयर कर दो, वो सीक्रेट पूरे सर्कल में रोटेट हो जाएगा और आपके पास जब दोबारा कोई और पर्सन आपको कहेगा ना तो समझ लेना उसी पर्सन के थ्रू वो बात गई हुई है, तो वो पर्सन समझ जाना कैसा है। फिर नेगेटिव लोगों को दूसरों को फ्रस्ट्रेट करने में मज़ा आता है, दूसरों को इरिटेट करने में मज़ा आता है। इनका एक फिक्स माइंडसेट है और negative mindset है। आप चाहोगे ना तो भी उसे चेंज नहीं कर पाओगे। वैसे भी बदला उसे जाता है जो अपनी आप में बदलाव करना चाहता है। इन्हें एक्चुअली में पता ही नहीं है ये क्या कर रहे हैं दूसरों के साथ, तो इन्हें कुछ रियलाइजेशन नहीं है किसी चीज़ का कि ये कैसे है, और इनके बिहेवियर से सामने वाले को प्रॉब्लम होती है, तो आप इनको चाह के भी चेंज नहीं कर पाओगे। अब मैं आपको बताती हूँ वो तीन तरीके जो आपको यूज़ करने चाहिए नेगेटिव लोगों से डील करने के लिए। Number one, accept them as it is without taking any action. आप जो वो जैसे हैं वैसे ही उनको एक्सेप्ट करो। कोई इंसान क्या कह रहा है, कोई इंसान क्या कर रहा है, ये उसकी चॉइस है। किसी ने मुझे कुछ कहा, ये उसकी चॉइस थी।
बट मैंने उससे वो चीज़ लेनी है या नहीं लेनी है, ये मेरी चॉइस है। जो वो आपको सामने वाला देना चाह रहा है, आप उसको लो ही मत, आप उसे एक्सेप्ट ही मत करो, एज सिंपल एज that. किसी के कहने और करने पे मेरा कंट्रोल नहीं है, मेरा कंट्रोल मेरे ऊपर है, मेरा कंट्रोल मेरी चॉइस पर है, सामने वाले की चॉइस पे मेरा कंट्रोल नहीं है। चाहे वो अपनी कोई भी बात कर रहा है, मैं उससे वो चीज़ ले ही नहीं रही। गौतम बुद्धा की ऐसी बहुत सारी स्टोरीज़ हैं जिसमें किसी ने उन्हें कुछ कहा तो उन्होंने ना एक्सेप्ट ही नहीं किया उसको, तो उनके डिसाइपल यही पूछते थे कि आप किसी को कोई जवाब ही नहीं दे रहे। तो गौतम बुद्धा का सिर्फ एक ही रिप्लाई आता था, सामने वाला मुझे जो कुछ भी कह रहा है, जब तक मैं उसे एक्सेप्ट ही नहीं करूँगा तो वो मेरे पास आई कहाँ से चीज़। किसी चीज़ को हम, कोई इंसान हमें कुछ दे रहा है, हम उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं, तभी तो वो मेरे पास आई, तभी तो वो मेरी हुई ना, तभी तो वो मेरे लिए है। अगर मैंने उसको एक्सेप्ट ही नहीं किया तो वो मेरे लिए कहाँ से हुई। आपको भी अपना माइंडसेट इस तरीके से बदलना पड़ेगा, क्योंकि ये नेगेटिव लोग तो बदलने वाले नहीं है। इनका माइंडसेट फिक्स है, इनके साथ आप कुछ भी अच्छा कर लो, इन्होंने उसमें गलती ही निकालनी है। बट आज की डेट में आप खुद बताओ, हम लोग इतने ज़्यादा इम्पेशेंट नहीं है, हमसे कोई चीज़ ना एक बार भी सहन नहीं होती, हम तुरंत सोचते हैं सामने वाले ने मुझे ये चीज़ बोल कैसे दी, हम तुरंत उसका जवाब दे देते हैं बिना ये सोचे कि सामने वाला है कैसा इंसान। एक आधी बार किसी ने ऐसी बात बोली ना तो अनजाने में बोल दी होगी, उसका मूड सही नहीं होगा या कोई भी और सिचुएशन हो सकती है। बट अगर कोई रेगुलरली यही पैटर्न फॉलो कर रहा है ना, वो बार बार जब भी आपसे मिलता है, जब भी आप उसके कांटेक्ट में आते हो, तो वो आपको नेगेटिव ही बोलता है, आपकी कोई ना कोई गलती निकालता है और कुछ भी कुछ भी ऐसा करता है जो नॉर्मल तो नहीं। तो आप समझ जाओ ये नेगेटिव बंदा है, इसके साथ आर्ग्यूमेंट करके ना टाइम एनर्जी आपका ही वेस्ट होने वाला है। तो जब भी ऐसे लोगों के सर्कल में आओ ना, थोड़ा सा मुस्कुरा दो, कोई दिक्कत नहीं है। आप वो चीज़ उससे ले ही नहीं रही जो आपको देना चाह रहा है, तो बस आपके पास वो कहाँ से आई फिर, वो चीज़ आपके लिए थोड़ी ना थी। किसी भी इंसान से ना आर्ग्यूमेंट में जीतने की कोशिश मत करो। आर्ग्यूमेंट जीतने से हम बस अपने ईगो को सेटिस्फाई करते हैं कि हाँ मैंने सामने वाले को ना चुप करवा दिया, लेकिन आप देख लो सामने खड़ा कौन सा है, एक ऐसा पर्सन जो हाईली नेगेटिव है। नेगेटिव पर्सन जो होगा ना, जो नेगेटिव बंदा होगा वो तो कभी अपने आप को गलत कह ही नहीं सकता, वो अपनी गलती कभी मानेगा ही नहीं। उसके साथ आप कितनी भी बहस कर लो, आर्ग्यूमेंट कर लो, उसको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। ऐसे लोगों के साथ उलझ के हम अपना टाइम और एनर्जी क्यों बर्बाद करें। To be kind with them. Negative लोगों पे ना दया करनी शुरू करो। अब आप सोचो हम दया किस पे करते हैं, जो इंसान हमें लगता है अच्छी कंडीशन में नहीं है, हमें उसको देख के तरस आ जाता है, हमें लगता है कि यार इसके साथ ऐसा नहीं होना चाहिए। अब नेगेटिव लोगों के साथ भी कुछ ऐसा ही है। नेगेटिव लोग ना शुरू से ऐसे नहीं थे, उनके साथ टाइम के साथ कुछ ऐसा हुआ जिनकी वजह से उनका माइंडसेट ऐसा बन गया। माइट भी अपने पेरेंट्स से, अपने आसपास के लोगों से, फैमिली मेम्बर से कुछ वो चाहते थे जो उनकी एक्सपेक्टेशन पूरी नहीं हुई, या ऐसा हो सकता है कि उनको किसी ने धोखा दे दिया हो जिसकी वजह से उनका माइंडसेट इतना नेगेटिव हो गया और, और उसी वजह से वो अपने अंदर चिड़चिड़ापन, गुस्सा, एंगर, पेन, फ्रस्ट्रेशन, ये सारी इमोशंस को लेके घूम रहे हैं। ये माइंडसेट और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता गया उनका, है ना। तो उनकी नेगेटिव थिंकिंग बनने लगी और वो दूसरों को वैसे ही देखने लगे, क्योंकि वो अंदर से खुद फ्रस्ट्रेट हैं तो वो दूसरों को भी फ्रस्ट्रेट ही करना चाहते हैं। अंदर से ऐसे लोग खाली है, फ्रस्ट्रेटेड है, और आप इन पे इसलिए दया दिखानी शुरू करो। इन्हें अपने बिहेवियर के बारे में बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं है कि इनके बिहेवियर से सामने वाले को कैसा लगता है। अब जिस इंसान को पता ही नहीं है वो क्या करेगा? बोलते हैं ना, जिसकी फितरत तो चेंज हो नहीं सकती, उसका स्वभाव बन गया है और स्वभाव किसी का बदला नहीं जा सकता। इन लोगों को बस इनके हाल पे छोड़ दो। तो ऐसे माइंडसेट के साथ जब आप डील करोगे, आपको उसके साथ काइंड रहना है, कंपैशनेट रहना है, तो डेफिनेटली आपको फिर इनके होने का या ना होने का फ़र्क ही नहीं पड़ेगा। जब आप दया दिखानी शुरू करोगे तो आपको एक्चुअली में फील होगा कि हाँ कोई बात नहीं, वो तो ऐसा ही है, मैं कुछ नहीं कर सकता उसका। तो धीरे धीरे आपको उनसे ना फ़र्क पड़ना बंद हो जाएगा। उनकी प्रेजेंस, उनकी एनर्जी फील्ड में आप होगे तब भी आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। Third point is get positive out of negative. जैसे हम बोलते हैं ना कि बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट, वैसे ही हर नेगेटिव इंसान में भी कोई ना कोई ना एक ऐसी क्वालिटी ज़रूर होगी जो आपके काम की होगी। शायद उस क्वालिटी के बारे में आपको पता ना हो, लेकिन जब आप ऐसे लोगों के एसोसिएशन में रहते हो ना, आप उस पॉजिटिव क्वालिटी को अगर हाईलाइट करते हो तो वो शायद उतने नेगेटिव आपको ना साउंड करे जितना वो पहले कर रहे थे। तो अगर इनके साथ बैठे ही हो और काम भी करना पड़ रहा है तो क्यों ना अच्छे माइंडसेट के साथ किया जाए। अगर आप उनकी वो पॉजिटिव क्वालिटी ढूंढ लोगे ना, तो शायद आपको उतना नेगेटिव ना लगे उनके साथ जितना आपको पहले लग रहा था। तो बात इतनी सी है कि हर इंसान में सौ तरीके की कमियां हैं तो एक अच्छाई भी ज़रूर होगी। तो अपना माइंडसेट बदलो, यही एक तरीका है इन लोगों से डील करने का। दूसरी बात ये कि अगर आप किसी ऐसे एनवायरनमेंट का हिस्सा हो जहाँ पे मैक्सिमम लोग नेगेटिव या नेगेटिव बात कर रहे हैं, आप उस जगह को छोड़ना चाहते हो, आप फिर भी नहीं जा सकते, तो आप उस एनवायरनमेंट को पॉजिटिव बनाने की कोशिश करो अपनी बातों से, अपनी नॉलेज से। नेगेटिव लोगों को ऐसे पॉजिटिव बातें डाइजेस्ट ही नहीं होती, तो उन्हें ये बातें अच्छी लगेंगी नहीं, कितनी देर ही बैठ जाएंगे फिर वो आपके साथ, वो खुद ही उठ के चले जाएंगे, वो बोर हो जाएंगे ऐसे एनवायरनमेंट में। जब आप अपनी पॉजिटिव बातों से उस एनवायरनमेंट को कंट्रोल कर रहे हो तो जो वैसे लोग होंगे वो तो भाई उठ के ही चले जाएंगे। तो नेगेटिव लोग अपने काम में ना पीएचडी करके बैठे होते हैं, वो अपना काम बहुत ईमानदारी और शिद्दत के साथ करते हैं, यानी कि सामने वाले को नेगेटिव करने का काम वो बहुत बखूबी करते हैं। बट क्या हम उतने अच्छे तरीके से अपना काम कर रहे हैं? तो यही तीन नज़रिए जो मैंने आपको बताए हैं, ये आप अप्लाई करने की कोशिश करो। मैं आपको सम अप कर देती हूँ। फर्स्ट क्या था कि आपको ऐसे लोगों जो भी आपको दे रहे हैं वो आप एक्सेप्ट ही मत करो। नंबर टू, आप इन पे दया करनी शुरू करो। तो दया उसी पे की जाती है जो अंदर से परेशान होता है, है ना, जो दिख रहा होता है परेशान। और नंबर थ्री, उस कन्वर्सेशन को लाइट बनाने की कोशिश करो अपनी पॉजिटिव बातों से।
It's all about mindset. हम अपना नज़रिया बदल सकता है, सामने वाले का नहीं बदल सकते। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मैं जनरली ऐसी सिचुएशंस में कैसे डील करती हूँ, मैंने वही कवर करने की यहाँ पे कोशिश की है। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then.